हेलो फ्रेंड्स, अचानक मेरे भैया भाभी घर आ गए और उनका डिमांड था palak paneer खाएँगे। वो लोग बोले, तुम दस मिनट में palak paneer बना के दिखाओ। तो क्या मैं भी उनका चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया। तो दस मिनट में आज बनाएँगे palak paneer. ये देखिए, हमने पानी में डाल दिया है पालक को। पालक को हल्का सा ब्लंच कर लेंगे। दो तीन मिनट ठंडा होने के लिए इसे छोड़ देंगे। अब इसे निकाल लेते हैं। अब चलते हैं इसका मसाला तैयार करने के लिए। हमने यहाँ पर लिया है सरसों का तेल, दस बारह पीस लहसुन की कलियाँ, थोड़ी सी अदरक, एक बड़े साइज़ का प्याज। हल्का सा इसे फ्राई करेंगे, ज़्यादा नहीं फ्राई करना है और गैस का फ्लेम को हाई में रखेंगे और इसी तरह हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए हल्का सा फ्राई हो गया है। अब इसमें डाल देते हैं एक बड़े साइज़ का टमाटर। इसको भी हमने रफली चॉप कर लिया है। अब इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा तीखा बनाने के लिए हरी मिर्च और धनिया पाउडर। सारे चीज़ों को इसी तरह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसमें डाल देते हैं नमक। हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक डालने से टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। ये देखिए टमाटर से कितना पानी निकला है। अब टमाटर भी सॉफ्ट हो गया है। अब इसे इसी तरह चलाते जाएँगे। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अब चलते हैं पनीर को फ्राई कर लेंगे। हमने यहाँ पर पेन ले लिया है। पेन में डालेंगे एक चम्मच ऑयल। ऑयल डालकर पनीर डाल देंगे। इसके बाद डाल देंगे नमक। यहाँ पर नमक डालने से पनीर फीका नहीं लगता है, अच्छा लगता है। और ये देखिए हमने पनीर को हल्का सा फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं फ्राई करना है। पनीर फ्राई हो गया है। अब इसे साइड कर देते हैं। अब हम चलते हैं मसाला को तैयार कर लेंगे। जो मसाला हमने बनाया था, प्याज, लहसुन, अदरक डालकर उसी को डाल देते हैं और जो ब्लंच किया था पालक उसको भी डालकर मिक्सी में पीस लेंगे। अब लेते हैं कढ़ाई में दो चम्मच घी, उसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। जीरा को तड़कने देंगे। तड़कने के बाद इसमें डाल देते हैं एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। ये कलर के लिए डाल रहे हैं, ये तीखा नहीं होगा। अब जो हमने मसाला तैयार किया है पालक के साथ, इसको डालकर अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसी तरह हम पका लेंगे इसे पाँच मिनट तक धीमी आंच में। ये देखिए, अब इसमें डाल देते हैं पनीर को, जो हमने पहले से फ्राई करके रखा है। पनीर को डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। दो तीन मिनट इसी तरह चलाने के बाद अब हम इसे कवर कर देंगे एक दो मिनट के लिए। एक दो मिनट के बाद चेक कर लेते हैं। ये देखिए हम लोग का palak paneer बन के तैयार हो गया। अब इसमें घर का मलाई डालेंगे। हमने यहाँ पर लिया है घर का मलाई।
मलाई डालकर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे, एकदम बढ़िया से मिला लेंगे। और देखिए कलर देखिए कितना सुंदर कलर भी आया है देखिए। अब इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा चीनी। palak paneer में थोड़ा सा चीनी डालने से इसका स्वाद बढ़ जाता है। ये देखिए बन के तैयार हो गया हम लोग का दस मिनट में palak paneer. वो लोग तो बोले वाह, दस मिनट में palak paneer खाकर मज़ा आ गया।